Hi guys, this Lavish. अभी बज रहे हैं सुबह के 7। रात को बहुत लेट हो गया था सोने में, तो जस्ट अभी उठा हूँ। आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं full day of eating. आप मसल गेन करने के लिए क्या क्या पूरे दिन में खा सकते हैं। मैं मील्स को बहुत सिंपल रखूँगा, जो मैं खाता हूँ वही आपको दिखाऊँगा। तो चलिए मैं थोड़ा रेडी हो जाता हूँ।
And her gold is not in her.
दोस्तों, मॉर्निंग में सबसे पहले मैं उठकर लेता हूँ वार्म ग्लास ऑफ वाटर। 2 से 3 ग्लास ऑफ वाटर आप ले सकते हैं, क्योंकि पूरी रात भर आपकी बॉडी डिहाइड्रेटेड थी, उसको हाइड्रेट करना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद मैं ब्रश करूँगा, फ्रेशन अप होऊंगा। उसके आधे घंटे बाद मैं लूँगा दिन की फर्स्ट मील। सो मिलते हैं अपनी फर्स्ट मील में। सो गाइस, 7:30 हो चुके हैं मॉर्निंग के and I am having my first meal of the day, जो कि है फ्रूट, 1 एप्पल और चने, काले चने जो कि मैंने रात को भिगोए थे। तो इसका मैं पूरा नहीं लूँगा, मैं थोड़ा इसका आधा ही खाऊंगा अभी। तो बहुत ही अच्छा सोर्स है, सुबह आपको प्रोटीन भी मिल जाएगा और कुछ कार्ब्स आपके फ्रूट से मिल जाएंगे। सो इसमें आप कोई भी सीजनल फ्रूट ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है एप्पल ही हो, क्योंकि सीज़न टू सीज़न चेंज होते रहते हैं फ्रूट्स, तो आप कुछ भी ले सकते हैं इसमें। तो मैं करता हूँ अपना फर्स्ट मील, मिलते हैं नेक्स्ट मील में जो कि हमारी होगी ब्रेकफास्ट। गाइस, नहा के हो गया हूँ मैं रेडी। अब हम करेंगे अपना ब्रेकफास्ट। सो मैं प्रिपेयर कर लेता हूँ ब्रेकफास्ट, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। सो गाइस, ये मैंने बनाया है ओटमील, नॉर्मल ओटमील है, दूध के अंदर 3 से 4 मिनट में आराम से बन जाता है ये। इसमें अब मैं क्या क्या डालूंगा वो दिखाता हूँ मैं आपको। 2 चम्मच पीनट बटर, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, तो आप कुछ भी अपने मनपसंद के डाल सकते हो। मैं थोड़े से मैंने मिक्स करके रखे हुए हैं इसमें, ये डाल दूंगा मैं। कुछ आलमंड्स, वॉलनट्स और थोड़े किशमिश। किशमिश से थोड़ा फ्लेवर आ जाता है। और थोड़े से अनार।
अब इसमें मीठा नहीं है कुछ, तो मीठे के लिए आपको शुगर यूज़ नहीं करना, ये ध्यान दीजिएगा, शुगर बिल्कुल यूज़ नहीं करना आपको। मीठे के लिए या तो आप जैगरी पाउडर, जो गुड़ का पाउडर आता है, वो यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप हनी। तो मेरे पास दोनों ही है, मैं चेंज करता रहता हूँ, कभी मैं हनी यूज़ कर लेता हूँ, कभी मैं जैगरी पाउडर। तो इसमें हनी और डालेंगे थोड़ा सा, एक चम्मच हनी डालूंगा अब इसमें मैं। सो ये हो गई हमारी मील तैयार। बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट है। आप इसकी जगह आप दलिया भी यूज़ कर सकते हैं। दलिया बनने में थोड़ा टाइम लगता है, ओट्स क्या है फटाफट बन जाते हैं, तो इसलिए मैं यूज़ करता हूँ। वैसे आप दलिया अगर आप है घर में तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। सेम रेसिपी होगी, दलिया दूध में बनाने के बाद ऊपर से आप ये सब चीज़ें डाल सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। ये चीज़ें ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं। हाँ, इसमें आप बनाना भी काट के डाल सकते हैं, वेट गेनिंग में बहुत हेल्प करता है। सो एक बनाना पूरा आप कट करके इसमें डाल सकते हैं। अब आपके पास और कोई फ्रूट्स हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं इसमें। तो मैं करता हूँ अपना ब्रेकफास्ट। मिलते हैं हम नेक्स्ट मील में, जो हमारी होगी लंच। अब बज रहे हैं दिन के 2। I am having my third meal जो कि है लंच। इसमें मैंने लिए हैं छोले, राइस एंड कर्ड थोड़ा सा। तो इसमें छोले के अलावा और भी चीज़ें हैं, जैसे कि गाजर है इसमें, पनीर है, कॉर्न है और टोमेटोज़ हैं। तो बहुत ही अच्छी रेसिपी है, कुछ टाइम से मैं ट्राई कर रहा हूँ। अगर आप चाहते हैं इसकी रेसिपी मैं शेयर करूँ तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे को लिख के बता सकते हैं। मैं इसमें चेंज करता रहता हूँ, कभी मैंने छोले ले लिए, कभी राजमा ले लिए, तो आप ये चेंज करके खा सकते हैं। रोज़ एक ही चीज़ खाएंगे तो बोर भी हो जाएंगे, तो आप इसमें चेंज कर सकते हैं, दाल भी ले सकते हैं। तो मैं अपना करता हूँ लंच। मिलते हैं नेक्स्ट मील में, जो कि हमारी होगी प्री वर्कआउट मील। अब है टाइम प्री वर्कआउट मील का। शाम के बज रहे हैं 5। तो मैं ये वर्कआउट से 1-1.5 घंटे पहले लेता हूँ। इसमें दिखाता हूँ मैं क्या है। इसमें मैंने सैंडविच बनाया है, ब्राउन ब्रेड है और उसके अंदर मैंने पीनट बटर लगाया है, बनाना है और हनी डाला है मैंने। तो ये 1-1.5 घंटा पहले मैं लेता हूँ वर्कआउट से। प्री वर्कआउट मील बहुत ही ज़रूरी है। कई लोग बिना खाए वर्कआउट करते हैं, वैसा नहीं करना है। आपको ये मील 1-1.5 घंटा पहले लेनी है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप कुछ भी लाइट खा के जा सकते हैं वर्कआउट, लेकिन खाली पेट आपको नहीं जाना है, बिना खाए नहीं जाना है आपको वर्कआउट करने। तो प्री वर्कआउट मील ज़रूर लीजिए।
मैं ये लेता हूँ। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट मील में, जो कि हमारी होगी पोस्ट वर्कआउट मील, और वो हमारा डिनर भी होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट मील में। वर्कआउट हो गया है मेरा, उसके बाद मैंने शावर भी ले लिया है। अब मैं ले रहा हूँ पोस्ट वर्कआउट मील, जो कि डिनर भी है। वैसे मैंने वर्कआउट के बाद वे प्रोटीन लिया था, अगर आप ले सकते हैं तो बहुत बढ़िया है। उसके बाद अगर नहीं है कोई बात नहीं, आप बनाना शेक ले सकते हैं। उसके 1 घंटे बाद आपको ये मील लेनी है। इसमें मैं दिखाता हूँ क्या क्या ले रहा हूँ मैं। 2 चपाती हैं और सोयाबीन की भुर्जी है और एक कटोरी दाल है। दाल बनी हुई थी तो मैंने ले ली। ज़रूरी नहीं है ये मील आपको एग्जैक्टली ऐसे ही लेनी है। Full day of eating मैंने इसलिए बनाया है ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए, क्योंकि घर में जो भी बनता है आपका मील वो हेल्दी ही होती है। बस ये मेक श्योर किए उसमें ज़्यादा ऑयल ना हो, तो वो तो आपको लेनी ही लेनी है। हाँ, अगर उसमें कोई प्रोटीन सोर्स नहीं है तो वो आप एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। इसके बाद एक और मील होगी जो कि लास्ट मील होगी। सो मैं डिनर करता हूँ और थोड़ी देर में ही मैं आपसे मिलता हूँ। गाइस, रात के बज रहे हैं 10 और ये लास्ट मील है दिन की। ये आप सोने से 1 घंटे पहले ले सकते हैं। इसमें मैंने क्या लिया है, गरम दूध है। गरम दूध में मैंने क्या डाला है, 1 चम्मच घी और सिनेमन पाउडर जो कि दालचीनी पाउडर होता है वो आप डाल सकते हैं। और उसके साथ लिया है थोड़ा सा गुड़। तो गुड़ के बहुत बेनिफिट होते हैं, ये आपको वेट गेन में तो हेल्प करता ही करता है, आपको डाइजेशन में भी हेल्प करता है। और जो इसमें घी डाला है आपने, ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं। मैं यूज़ करता हूँ वेट गेन में। अगर आप दूध में नहीं लेना चाहते रात को तो आप क्या अपने मील्स के साथ ले सकते हैं। तो घी बहुत ज़रूरी है, 1 से 2 चम्मच आपको ज़रूर लेना है। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मैंने कोशिश की है जो मैं लेता हूँ वो दिखाने का, बट इसमें आपको ज़रूरी नहीं है कि आपको सेम मील ही लेनी है। सिर्फ एक आइडिया था देने का कि भाई आप ये यूज़ कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से जो भी घर में अवेलेबल होता है वो आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल तो अभी आप सब्सक्राइब कर दीजिए और प्रेस the bell icon ताकि नई वीडियो आती है आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।